हलो बच्चो मैं सोनु जागिर आपका नव भारती परिवार में आपका स्वागत करते हुँँँँगे आज हम पढ़ेंगे हिंदी कख्षाचे का पार एक और बी दू ये कभीता है रामातार त्यागी जी पहले हम कभी का परिचे पढ़ेंगे तो बच्चो हम पहले पढ़ेंगे कभी परिचे रामातार त्यागी जी का जम्राम 17 मार्च 1925 को उत्य प्रदेश के मुरातावार जी लेके संभल तहसील में हुआ इन्होंने दिल्विश्व विद्ध्याणे से स्नातक की शिक्षा प्रावर की हिंदी को एक नहीं उचाय देने वालों में इनका नाम स़बसे अग्रणी मूं है राम थारी सिंग ऻिएंग बहुत से हिंधी शाहित्य कारों ने इनके गीतों की बहुत भी शरार्ना की है बारा अप्रेयल सर्फ उनीस सो पिप्जाजी को इनका अगस्मिक निधन हो गया ये था इनका परीचर अब इनकी रचनाएं कौन सी थी वो देखते हैं इनकी प्रमुख रचनाएं है नया थून मैं दिल्ली हूँ गीता सब तक 21 गेल गुनार और बभूरवल राश्ची एक्ता की कहानी और महा कवी का लिदास द्वारा रची मेरी दूर का आध्या मुबार नामत उपन्यास चरित्रहीन के पात्र दिल्वी जो एक शहर था इसके अतिरिक राम जुनोंखा जैसी गर्दे की रचनाएं इन्होंने की का इसमें कवी ने समध्पण का राव व्यक्त किया है इन्होंने कवी ने अपने देश के लिए समक्थिक होने की भावना देने संवर प्यार के लिए तो पड़ते हैं बन समत्पित तन समत्पे और यह हैं जीवन समत्पी चाहता हु देश की धर्ती तुझे कुछ और भी दूँ इसमें कभी कहते हैं कि मैं अपना मान तर्ण और पूरे समस्त जीवन को धर्ती मा को सौपता हूं और चाहता हूं कि सारा जो मेरा सावसु है वो धर्ती मा को सौपता हूं लेकिन सब है कि मैं तुझे और भी कुछ दून कुछ अब हम आगे नेक्स पंगी पड़ते हैं तुम्हारा मां तुम्हारा रिन पहुत है मैं अकुंचन किन्तु इतना कर रहा थी दी निवेदन थार मैं लाउंच सजागर भाल जब ली कर दया स्वीकार लेगा यह समद्ध इसमें कवी मैं कहता है कि मां मेरा आपके उपाया बहुत रिन है मैं इस धर्थी पर जनम दिया और जीवन्यापर पाल पोसकर आपने मुझे बढ़ा किया है तो मैं इस धर्थी का रेंड मैं नहीं चुका सकता मैं अर्फिन चलूंँ मतलब कि मेरे पास कुछ नहीं है लेकिन फिर भी मै मैं थाल लेकर आँ भार जबी यानि कि भार रेनी मस्तख कि मैं जब ही मस्तख पर मस्तख आपके सामने रखूं धर्टी मा की जो सेवा करूं तो अपना सर अपना मस्तख को आपको सुछा करता हूं और यही मेरा समझ मढद है मैं इस धर्दी मा के लिए रक्षा करना चाहता हूं इस देश की सेवा करना चाहता हूं और सब कुछ देने के बाद भी मेरे पास मैं संतुर्थ नहीं हूँ और मैं ये सब कुछ आपको संबर्भी करता हूँ आगे पड़ते हैं गान अर्पित प्राण अर्पित रग्त का कंगर्ट समब्वित चखता हूं देश की धर्थी तुझे कुछ और भी तूँ इसमें कभी कहते हैं कि मेरे गेग और मेरे प्राण आपको अर्पित करता हूं रत का कंगर्ट यानि कि मेरे शवित का कंगर्ट की बूर्पूर में आपको समब्वित करता हूं और चखता हूं की देश की सेवा करूं और यह सेवा करने के बार में भी वो संतुष्ट नहीं है इसलिए वो कहते हैं कि मैं तुम्हें और भी कुछ देना चखता हूं आगे पढ़ते हैं प्रंक्ति में मांज दो तर्वार को लावर देरी बांज दो कसकर कमर पर धार मेरी भाल पर मंदो चरण की दूर थोड़ी शीश पर आशीश की छाया धनेरी इसमें कवी देश की रक्षा के लिए तयार होता है और कहता है कि मांज़ो तर्वारार की दलवार की भाल को पेज़ करती और कोई देरी बाता है और पर मैं जो अधे मांध safety and की लोड़ी फूल मेरे समस्तख पर लगाते हैं इस्से की शीश पर आशीष की च्खाया थे इससे की मेरे जो सरकर है मेरे शीश पर मेरी मातल भूमि का आशेवान बना रहे हैं कि पंत्री पड़ते हैं सफन अर्पित प्रश्न अर्पित आयू का शण संबर्पित है चांथा हो देश धर्ती तुझे कुछ और दी दूर इसमें कभी अपने सपने अपने प्रश्न और अपनी सारे उम्रे के जो शण क्षण है वो देश को समर्पीत करना चाहता है इशी तए कवी भी अपने सापनों को देश की सेवा में समर्पीत करता है और अपनी पूरी जिंदगी को, जिनकी तेजर शनशन है, वो देश को समब्पिक करता है, जहता हो देश की धर्टी, तुझे और भी कुछ दो, और ये सब कुछ समब्पन करने के बाद ही, वो संतुष्ठ नहीं होता है, और उसे धर्टी मा को और भी कुछ देना चाहता है, देखे आगे, तोड़ता हूँ मोख का बंदर, शमा दो, गाउं के मेरे द्वार, घर मेरे आंगल शमा दो, आज सीधे हाथ में तर्वार दे दो, और बाए हाथ में भज को थमा दो, इसमें कभी कहते हैं कि मेरे गाउं, मेरे घरवार, मेरे आंगल से मैं मापी मांगता हूँ, यह सब से सवा करने करूं हो और करते हैं कि हर Mouse Gray करो comunque केथे हाते हैं हुआ कि यह सीध्य हाथ मेरे तर्बार दे को सीधय हात में थवाहत देडे तो यानि है जब देश की सेवा के पर देशक करने कें आवार में जो भी जय काता होती है तो इस व्यon के लिए वह उचाहिए काँ वहार में जंडा प्रयात कर देपे हार हानाना सब्सक्रेंग और जो मांगतला द्लू BEN इसके लिएिस मांतना như सब अभी चाहता हूँ देश की धर्सक्राइब पूष और भी इसमें कबी अपने फूर्ऑ असब करना चाहता हूं जैसे Choi चिडिया यह जी चिगल जनल नंदों करना बनाती है वो सबनाती है देखना हूं देचीच समर्पित करने के बाद में भी कभी संतुष्ट नहीं होते हैं तो वो धर्ती मां को अपनी मांत्र भूमी को कुछ और भी देना चाहते हैं तो वच्चो यह था आमारा लेसन कभी का अब हम आगे शब्द पर पड़ेंगे समर्पी समेत पर समर्पी पूरी तरह से धेख कर देना दिल यहीं कि घार और किंचन जिसके पास कुछ नहों निवेदर विंती करना है रिक्वेस्ट करना भार यहीं मस्तर स्विकार यहीं ग्र तर्वार की तेज धार कर दो धार प्रहार रोपने वाला एक रोपने का एक साधन शीस यानि कि सेव आशिश यानि आशेवार घनेरी यानि घनी अब हम आगे परते हैं नीचे लिखें शब्दों के ती तीन पर्याय वाल्ची साब दिखें धर्टी धर्टी का होगा भूँ भरा भूमी भाल बालता होगा सेथ मस्तः लड़ा बेर्टा होगा कुदार पर्ड़ देर्ड़ी गर्ड गर्ड़ साब आवास सुमा यानी पुष्प उसम पुष्प उसम पुष्प उसम पुष्ण पुष्ण से इन पर्ड़ा पुष्ण सुमा पुष्प उसम पुष्ण अब आगे लिखें रिक्तिस्थान की पूर्टी रेखां की चब्डों के ग्लोब चब्ड़ से की थे अब यहां पर रेखां कि है धर्टी तो धर्टी का ग्लोब चब्ड़ होगा अकाश तो हमगो ने धर्टी और अकाश का भला क्या मिलन आगे हैं मेरे सीधे हाथ में तर्वार है और तो सीधे का क्या हो गया? उल्टे उल्टे हाथ में धर्ट फूलों के साथ अब फूलों का होगा क्लोब चब्ड़ काटे फूलों के साथ काटे तो होती ही है जीवन और अब जीवन का हो गया? मरण जीवन और मरण तो विधाता के खापने हैं अब आप देर ने करें तो देर का हो गया जन्दी जन्दी से आज आएं तो ये था बच्चो आज का चेप्टर कवी कवी और मैं और क्या दू धर्टी का तो बच्चो ये थी हमारी कवी था और भी दू अब हम आगे मिलेंगे अगले वीडियो में अगले चेप्टर की साथ में तब तक के लिए गण्यवाद